लोकसभा चुनाव को संपन्न हुए 1.5 महीने से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है। 400 पार के एक आक्रामक कैंपेन के बाद भाजपा के हाथ आई केवल 240 सीटें। भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनी और सरकार भी बना दी नीतीश और नायडू की मदद से। लेकिन पिछले हफ्ते एक चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है जो ये दावा करती है कि चुनाव नतीजों के आंकड़ों में धांधली हुई है, जिससे 4.7 करोड़ वोट ज़्यादा गिने गए हैं। इन 4.7 करोड़ वोटों से 79 सीटों के नतीजों पर फर्क पड़ सकता था, ऐसा भी अनुमान ये रिपोर्ट कर रही है। यानी भाजपा का 240 का आंकड़ा इससे कई ज़्यादा कम होने का दावा ये रिपोर्ट करती है। तो आखिर क्या कहती है ये रिपोर्ट और वो कौन से राज्य थे जहां इस वोटों की कथित धांधली से लोकसभा चुनाव के परिणाम पर सबसे ज़्यादा असर हुआ है, जानिए मेरे साथ। नमस्कार, मेरा नाम है Zeeshan Kaskar और आप देख रहे हैं स्पॉटलाइट। दरअसल कंडक्ट ऑफ लोकसभा 2024 नाम की यह रिपोर्ट वोट फॉर डेमोक्रेसी या VFD नामक संस्था द्वारा छापी गई है, जिसे MG Devasahayam, doctor Pyarelal Garg और प्रोफेसर हरीश कर्णिक की एक्सपर्टीज में छापा गया है। आइए समझते हैं कि ये रिपोर्ट क्या कहती है। 19 अप्रैल से 1 जून तक 7 चरणों में होने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने 240 सीटें जीती, जो बहुमत के लिए आवश्यक 272 सीटों से कम है, जबकि विपक्षी India गठबंधन ने 232 सीटें हासिल की। VFD की रिपोर्ट ने पाया कि शुरुआती मतदान के आंकड़ों और अंतिम गणना के बीच 4.65 करोड़ वोटों की बढ़ोतरी हुई है। विभिन्न चरणों में औसत वोट प्रतिशत 3.2% बढ़कर 6.32% हो गया, जिसमें आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में भारी उछाल देखी गई है। पिछले चुनाव में सामान्य में 1% भिन्नता हमें आंकड़ों में दिखाई देती है। इन वोटों की बढ़ोतरी को समझने के लिए हमें यह समझना पड़ेगा कि अंतिम गणना और शुरुआती काउंटिंग में क्या अंतर होता है। तो चुनाव में शुरुआती मतदान गणना से मतलब है कि चुनाव के दिन शाम को कुछ समय के लिए कितने वोट डाले गए, इसका अनुमान बताया जाता है। जैसे कि चुनाव के दिन शाम 7 से 8:45 बजे तक कितने वोट आए, इसका एक आंशिक आंकड़ा मिलता है। ये आंकड़ा हमें ये समझने में मदद करता है कि उस दिन मतदान कैसा रहा। अंतिम मतदान गणना तब होती है जब सारे वोट पूरी तरह से गिन लिए जाते हैं। इसमें चुनाव के सभी चरणों में डाले गए वोट शामिल होते हैं। ये संख्या सभी वोटों की सही गिनती होती है और यही चुनाव परिणाम तय करती है। 2024 के लोकसभा चुनाव में शुरुआती गणना और अंतिम गणना के बीच बड़ा अंतर देखा गया। चुनाव के दिन शाम को रिपोर्ट की गई शुरुआती गणना में कुछ वोट दिखाए गए, लेकिन बाद में पूरी गिनती और जांच के बाद अंतिम गणना में 4.65 करोड़ वोट ज्यादा दिखे। इस बड़ी वृद्धि से चिंता बढ़ी है और ये सवाल उठता है कि कहीं वोटों की गिनती में कोई गड़बड़ी तो नहीं हुई।
बता दें कि AFD की रिपोर्ट में इस्तेमाल सभी आंकड़े चुनाव आयोग की वेबसाइट से लिए गए, ऐसा उनका दावा है। रिपोर्ट में सातों चुनावी चरणों में मतदान के अंतिम आंकड़ों की रिपोर्टिंग में देरी का एक चिंताजनक पैटर्न बताया गया है। इस रिपोर्ट में पहले चरण के लिए अंतिम आंकड़े चुनाव के 11 दिन बाद जारी किए, जबकि बाद के चरणों में देरी 3 दिन और 5 दिन के बीच रही। उदाहरण के लिए तीसरे चरण में 4.23% की वृद्धि, चौथे चरण में 6.32% की वृद्धि और पांचवें में 4.73% की वृद्धि देखी गई। रिपोर्ट में चंडीगढ़ का विशेष उदाहरण भी दिया गया है, जहां शहर के छोटे आकार और अच्छे बुनियादी ढांचे के बावजूद अंतिम मतदान में 5.18% की वृद्धि हुई। चुनाव के 5 दिन बाद जारी अंतिम आंकड़ों में ये विसंगति रिपोर्ट किए गए आंकड़ों की सटीकता पर सवाल उठाती है। तो 2024 के चुनाव में VFD की रिपोर्ट में पाया गया कि विभिन्न राज्यों में वोट प्रतिशत में अचानक वृद्धि ने भाजपा को कई अतिरिक्त सीटें दिलाई। आंध्र प्रदेश में वोट 12.54% बढ़े, जिससे भाजपा को 25 में से 21 सीटें मिली। ओडिशा में वोट 12.48% बढ़े और भाजपा को 18 अतिरिक्त सीटें मिली। महाराष्ट्र में वोट 8.5% बढ़े, जिससे भाजपा को 11 अतिरिक्त सीटें मिली। वहीं गुजरात में 3.37% की वृद्धि ने भाजपा को कुछ अतिरिक्त सीटें दिलाई, ऐसा अनुमान इस VFD की रिपोर्ट में बताया गया है। इस रिपोर्ट में यह भी पाया कि कर्नाटक में भाजपा को 6 अतिरिक्त सीटें मिली, छत्तीसगढ़ में 5 और राजस्थान में भी 5 अतिरिक्त सीटें प्राप्त हुई। बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश और तेलंगाना में भाजपा को प्रत्येक राज्य में 3-3 अतिरिक्त सीटें मिली। असम में 2 अतिरिक्त सीटें मिली और अरुणाचल प्रदेश, गुजरात और केरल में भाजपा को 1-1 अतिरिक्त सीट मिली, ऐसा अनुमान इस VFD की रिपोर्ट में है। इस प्रकार कुल मिलाकर VFD की रिपोर्ट में ये उल्लेख किया गया है कि भाजपा को 15 राज्यों में लगभग 79 अतिरिक्त सीटें मिली है। इसके विपरीत उत्तर प्रदेश में, जहां बड़ी संख्या में मतदाता थे, मतदान में केवल 0.23% की मामूली वृद्धि दर्ज की गई। इस मामूली वृद्धि का भाजपा की सीटों की संख्या पर सीमित प्रभाव पड़ा, ऐसा कहना है इस VFD की रिपोर्ट का। इस रिपोर्ट में और कई पहलुओं पर बात हुई है। चुनाव के दौरान हुई गड़बड़ियों की एक फहरिस्त भी जारी की है। VFD की इस रिपोर्ट में सरकार से आग्रह किया गया है कि चुनाव की मतगणना के लिए टोटलाइजर तकनीक का इस्तेमाल हो। इस तकनीक के जरिए मतगणना से पहले सभी मतपेटियों से वोटों को मिलाकर मतदाता की पहचान गुप्त रखने के लिए डिजाइन किया गया था। इसका उद्देश्य मतदान प्रक्रिया की गोपनीयता और अखंडता सुनिश्चित करना था। हालांकि इसके लाभों पर कांग्रेस समेत कई राजनीतिक दलों के समर्थन के बावजूद मोदी सरकार ने इसके इस्तेमाल का विरोध किया। तो इस सुझाव के अलावा ये रिपोर्ट 225 पन्नों की है और इसमें 3 चैप्टर्स है। पहले चैप्टर में भ्रष्टाचार और विभाजनकारी भाषण जैसे मुद्दों की चर्चा की गई है, जिन्हें चुनाव आयोग यानी ECI ने अनदेखा किया। इसमें फर्रुखाबाद में मतदाताओं के दमन और मुंबई उत्तर पश्चिम में रिटर्निंग अधिकारियों की गड़बड़ी के बारे में भी बताया गया है।
दूसरे चैप्टर में रिटर्निंग ऑफिसर और काउंटिंग एजेंट की भूमिकाओं को समझाया गया है। साथ ही चुनाव से जुड़े कानूनी फैसलों की एक तालीक भी दी गई है जो इन कानूनी संदर्भों को सपोर्ट करती है। तीसरे चैप्टर में बताया गया है कि वोटों की गिनती में अचानक बढ़ोतरी क्यों हुई और रिपोर्टिंग में देरी क्यों हुई। इसमें चंडीगढ़ का एक केस स्टडी भी है जो बताता है कि वहाँ वोट गिनने में कैसे बदलाव आया। तो VFD की रिपोर्ट की कॉपी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाली है, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। इस रिपोर्ट में दिए गए आंकड़े और कथित तथ्य चौंकाने वाले हैं। अगर चुनावी आंकड़ों में धांधली हुई है तो चुनाव आयोग को इस संदर्भ में कार्रवाई करनी पड़ेगी और अगर नहीं है तो भी उन्हें इस रिपोर्ट के बारे में स्पष्टता देनी पड़ेगी, क्योंकि VFD के मुताबिक सभी आंकड़े चुनाव आयोग की वेबसाइट से लिए गए हैं। क्योंकि VFD के आरोप काफ़ी संगीन हैं, इतने संगीन कि 79 सीटों में गड़बड़ी का दावा उनकी रिपोर्ट करती है। तो इस रिपोर्ट के एक्सपर्ट यानी कि हरीश कर्णिक, जो कि IIT के प्रोफेसर रह चुके हैं, तो हरीश कर्णिक से भी हमने बात की इस रिपोर्ट को और गहराई से समझने के लिए। आइए देखते हैं हरीश जी का क्या कहना था।
आपका फेज 1 जो है, पहला चरण जो है, उसका आप कुछ मतलब डेटा देते ही नहीं है। 11 दिन तक आप बैठे हुए हैं, आपको कुछ एक बताया गया है कि भाई इतने प्रतिशत आपका जो है <clears throat> मतदान हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे सातों चरण में जो है औसत अगर आप निकालें तो कम से कम 5 दिन का उसमें डिले है ना, 3 3 4 3 4, और पहली बार तो 11 दिन का डिले। पहले कितना होता था वो करीबन 24 से 48 घंटे, यानी 1 से 2 दिन है ना औसत के हिसाब से। यही नहीं, इलेक्शन कमीशन ने खुद अपने बयान में कहा था, शायद 19 अप्रैल को जब शुरू होने वाला था, कि हम जो है सब डेटा जो है जारी कर देंगे 24 या 48 घंटे के अंदर। कि आप अगर इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पे जाके उनके हैंडबुक्स और मैनुअल्स पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि हर समस्या का वहां हल दिया हुआ है। ऐसा नहीं है कि हम ये हम लोग नहीं कह रहे हैं कि ये डायरेक्टली बीजेपी का बढ़ा है। हम इतना ही कह रहे हैं कि अगर आप वोट देखते हैं, मैं उड़ीसा का उदाहरण बाद में लूंगा, लेकिन मोटे तौर पे अगर आप देखते हैं पूरे चुनाव में करीब 97 करोड़, 97.6 करोड़ वोट पड़े हैं, ठीक है, और उसमें करीब 4.65 करोड़ वोट जो है वो एक्स्ट्रा दिखे हैं, मतलब जो शुरुआत में बताए गए थे जैसे ही चुनाव खत्म होता है उसके घंटे 2 घंटे 2.5 घंटे बाद, और जो अंतिम जो उन्होंने संख्या दी है या आंकड़े दिए हैं उसमें अगर आप देखेंगे तो 4.72% उसमें अंतर है, बढ़ोतरी है। ठीक है, ये नेशनल लेवल पे है। तो अगर आप देखते हैं कि आपके पास करीब करीब 543 आपके सीटें हैं, जिसमें सूरत को निकाल दीजिए, वहां तो चुनाव ही नहीं हुआ था, तो 542 सीटें हुई आपकी। अगर आप भाग देते हैं उसको तो आपके पास 85,000, 85,000 मतों से भी ज्यादा हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में आपके ये बढ़ गए हैं। वो फेज 4, 5, 6 और 7 में चुनाव उड़ीसा में हुआ था। और आप ये आखिरी कॉलम में देखेंगे कि जो परसेंटेज हाइक हुआ, यानी जो पहले परसेंटेज दिया था और जो बाद में है, जैसे उदाहरण के तौर पे आप इधर देखेंगे 63.85, 63.85, जो मतलब पोलिंग खत्म होने पे दिया गया ये चरण 4 में, और जो अंत में बाद में जो टोटल फाइनल वोटर टर्नआउट दिया गया वो है 75 दशमलव, ये आप देखेंगे इधर 75.68, यानी 11.83 की बढ़ोतरी। इसी प्रकार आप हर चरण में देखेंगे 12.78, 14.38, 10.84, और ये सब मिला के आपका बनता है 12.48। 12.48 यानी करीब 12.5% वोट में आपका फर्क निकला है। अगर आप वहां जितने भी मतदाता हैं उसके हिसाब से देखें तो 42 लाख, ये जो आप देख रहे हैं 42 लाख वोटों का बढ़ोतरी हुई है। 42 लाख वोट हैं और आपके पास 21 सीटें हैं, तो आप हिसाब लगा लीजिए कि कितने एक सीट पे औसत अगर आप देखते हैं तो 2 लाख वोटों का फर्क है, 2 लाख वोटों का फर्क है ना। तो <clears throat> जो डेटा एनालिसिस कर रहे थे लोग, उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, इसको हम लोग देखते हैं कि किस तरह से अगर 2 लाख का फर्क आ रहा है तो किन किन सीटों पे फर्क पड़ा होगा, तो मतलब पड़ सकता है। तो ये पाया गया कि वहां पे 18 सीटें जो हैं उन पे फर्क पड़ा है, वो सभी बीजेपी की सीटें हैं और वो सब 2 लाख से कम वोटों से जीते हैं। इतने <clears throat> बड़ी मात्रा से वोट जो है कैसे बढ़ गए, जबकि पहले चुनावों में ऐसा कभी नहीं हुआ। पहले चुनाव में आप अगर देखते हैं अंतर कितना पड़ता था, 1%, एक से भी कम परसेंट, 1.5%। और आप देखेंगे कि <clears throat> जैसे उत्तर प्रदेश में है, बाद के जो चरण है उसमें आप देखेंगे कि ये अंतर बहुत कम है। अब किस वजह से है मैं नहीं जानता, लेकिन अंतर बहुत कम है। और वहां का मतलब रिजल्ट आप जानते हैं। तो 18 सीट उड़ीसा में, 11 सीट आपकी महाराष्ट्र में बनती हैं, बंगाल में 10 सीट बनती हैं, आंध्र में 7 बनती हैं। आंध्र में तो बहुत आपका इसी प्रकार का है, 12.54% का फर्क है। <clears throat> मतलब करीब करीब उड़ीसा का जैसा है वही आंध्र का भी। कर्नाटक में 6 हैं, छत्तीसगढ़ में 5 हैं सीटें मैं बोल रहा हूँ, राजस्थान में 5 हैं। <clears throat> इसी प्रकार फिर बिहार, तेलंगाना और एमपी और हरियाणा में 3-3 है, असम में 2 है, और केरल, गुजरात और अरुणाचल में 1-1 है। तो ये बन के आपके जोड़ा आप लगाएंगे तो इसका ये 79 सीटों का प्रॉब्लम है, मतलब ये मोटा मोटा निकल के आ रहा है। अब ये तो जांच करके पता लगेगा कि क्या हुआ क्या है। भाई ये तो मोटे मोटे आंकड़े जो इलेक्शन कमीशन ने दिए हैं उसी के आधार पे हैं। अब हुआ एग्जैक्टली क्या है क्या नहीं है वो तो अगर कोई जांच होती है उसी के बाद होगी। तो इसीलिए हम ये नहीं कह रहे हैं कि ये सभी सीटें वो हार जाते नहीं हारते, ये हम लोग नहीं कह रहे। हम कह रहे हैं कि भाई ये डेटा में इतना जो फर्क आ रहा है ये गड़बड़ दिखता है, है ना, ये गड़बड़ दिखता है। और अगर गड़बड़ दिखता है और आप उसका स्पष्टीकरण नहीं देते हो कि क्यों इस तरह से हुआ, तो फिर मतलब सहज है कि भाई लोग क्या सोचेंगे उसके बारे में। जब गणना कर रहे हैं तो आपको और एक अजीब अजीब सा नजरिया दिखता है। वो क्या कि आपके 542 आपके सीटें हैं, उनमें से 3 सीटों को छोड़ के, केवल 3 सीटों को छोड़ के बाकी सभी सीटों पे जो वोट पड़े हैं और जो वोट गिने गए हैं उनमें अंतर है। मतलब ऐसा संभव नहीं होना चाहिए कि इतने सारे सीटों पे जो आपकी गणना हो रही है उसमें वोट जो पड़े हैं और वोट जो गिने जा रहे हैं उसमें फर्क है। अच्छा, और ये हमें कतई पता नहीं लग रहा कि उसमें हुआ क्या है। जैसे वहां पे बहुत डिटेल्ड उन्होंने प्रोसीजर दे रखा है कि अगर कोई आपका फर्क आता है तो आपको वीवीपैट के स्लिप्स गिनने पड़ेंगे। जो मतदाता है उसका वोट है गुप्त होना चाहिए।
तो अक्सर ये होता है कि कुछ इलाके होते हैं जिसमें मतदान केंद्र जो है वहाँ पे उस इलाके के जो है आप जानते हैं कि भाई एक कम्युनिटी के लोग हैं, दूसरे कम्युनिटी के लोग हैं, बहुत सारे एक पार्टी के सपोर्टर हैं या दूसरे पार्टी के सपोर्टर हैं। तो ये तो किस्सा हुआ है शायद, अब मैं नाम नहीं भूल रहा हूँ, कि एक सज्जन जो जीत के आए, बिहार से थे शायद, जो उन्होंने क्या कहा कि मैं फलाने फलाने लोगों का मैं नेतृत्व नहीं करूंगा क्योंकि उन्होंने मेरे को वोट नहीं दिए हैं। उनको कैसे मालूम भाई वोट दिए हैं कि नहीं दिए। तो टोटलाइजर का काम ये होता है, और पहले होता था कि आप इनको मिला देते हैं और आप ये नहीं कहते कि भाई इस मतदान केंद्र का जो है ये है ये है, आप मिला के उसको फिर वही टोटलाइजर का वही काम होता है, ताकि आप मतलब इस तरह की चीजें ना कर सकें और जो मतदाता जो वोट देता है उसका मतलब गुप्त रहे। आप ये सब चीजें अपने वेबसाइट पे क्यों नहीं डालते भाई? आपके पास हर कॉन्स्टिट्यूएंसी है, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी का आपके पास पूरे डिटेल्स हैं कि कितने उसमें मतदान केंद्र हैं। हर मतदान केंद्र में प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, सब होता है, वो फॉर्म 17C हर उससे आता है। तो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी का हर मतदान केंद्र के आप वो अपलोड करते रहिए ना। 17C के आधार पे ही तो आप बताते हो कितना आपका वोट परसेंटेज हुआ, क्या हुआ। तो वहां पे सभी डिटेल्स मौजूद हैं, टोटल्स मौजूद हैं, तो आप उसको अपलोड करिए। क्यों नहीं करते हो भाई? भाई सब पब्लिक पूरी एक्सेस करती है तो उसमें आपके कई फायदे हैं। एक तो ये फायदा है कि पब्लिक को मालूम है क्या है ना, मतलब आंकड़े क्या है मालूम चल जाता है। दूसरा फायदा ये है कि कई जगह से, बहुत जगह से, कई जगह से नहीं बहुत जगह से ये कंप्लेंट आई है कि भाई उन्होंने लोगों ने दिए नहीं है फॉर्म 17 से। आप देखेंगे बिहार से कंप्लेंट आई है, और भी जगह से कंप्लेंट आई है। तमिलनाडु में उन्होंने कहा कि हमने जाके उन पे दबाव डाला तब जाके उन्होंने दिया। महाराष्ट्र से ये आया है। तो ऐसा नहीं है कि वो लोग बिल्कुल मतलब कायदे कानून की तरीके से जा रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। वास्तविकता कुछ और है कि वो वीवीपैट स्लिप वहां पे 7 सेकंड तक है मौजूद, मैं देखता हूँ उसको और देखता हूँ कि भाई जो मैंने दबाया है और जो वीवीपैट स्लिप पे जो भी इंफॉर्मेशन है वो सही है, और उसके बाद मैं चला जाता हूँ। अच्छा, वोट मेरा जो मैंने चेक किया वो कहाँ पे है? वीवीपैट बॉक्स में है। जो वोट आप गिन रहे हैं, 2 वोट हैं मेरे, जो आप वोट गिन रहे हैं वो है कंट्रोल यूनिट में, है ना। तो इन दोनों के बीच में अंतर है। दो वोट है मेरे, जो वोट को जिस वोट को मैंने वेरीफाई किया है वो आप नहीं गिन रहे हो, और जिस वोट को आप गिन रहे हो वो मैंने वेरीफाई नहीं किया है। तो ये एक मतलब बेसिक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल के विरुद्ध है। क्योंकि मैं कंप्यूटर साइंस का प्रोफेसर हूँ, इसको हम लोग वल्नरेबिलिटी कहते हैं। और जहां आपके पास कोई वल्नरेबिलिटी आ जाती है तो वहां पे आप घुस के उसका तोड़ मरोड़ कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हो रहा है, मैं कह रहा हूं हो सकता है।
अब चुनाव आयोग को सामने आकर स्पष्ट करना होगा कि क्या ये रिपोर्ट सच है या नहीं। आज स्पॉटलाइट के एपिसोड में इतना ही। मेरा नाम है Zeeshan Kaskar और आप देख रहे हैं the wire.